दोस्तो रोजाना गवर्णमेंट जोब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हैं से सब्सक्राइब कीजिए और साथी साथ बेला इकन को भी दबा ले दोस्तो आज है 16 सितंबर 2021 गुरुवार एक बार फिर से मापके लिए सरकारी नोकरी की अपडेट लेके आ चुके हैं जियां दोस्तो पांच भागों के अंतरगर्द बड़ी भरती की अपडेट आ चुकी हैं सभी भरत्यों के ओफिशल नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं औ और इनमें कुछ भरत्या ऐसी भी निकली है जिनके लिए आपको कोई भी एकजाम नहीं देना होगा जियां मोस्तो दस वी बार वी आईटाई डिक्री डिप्लोमा और भी अन्योगेताउस से आप एपलाई कर सकते हो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देंगे कि किन पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहे हैं हमारे साथ इस वीडियो में अंतक इस वीडियो को पूरा देखने पर आपके सभी स्वाल ड़ाउट के लिए रहोंगे तो चलिए दोस्तों बिना कोई वक्त कमाई सुरू करते हैं आज की पांच बड़ी भरत्यों में यहां फर वैकेंसिज है अपरेंटिसिप रोल के एकोडिंग सेली प्रोवाइड की जाएगी दसवी पास पलस आईटाई से आप एपलाई कर सकते हो एज लिमिट 15 से 24 से फीस आपको जमा नहीं करनी होगी अउड नहीं कोई एक्जाम देना होगा मेरिट से इसमें आपक चेन होगा ओनलाइन तरीके से आपको आविदन करना होगा ओल ओवर इंडिया से आप एपलाई ओनलाइन कर सकते हो rrcnr.org यह इसकी ओफिशल वैब साइट है जिससे आप ओनलाइन एपलाई कर सकते हो बात अगर इंपोटेंट डेट्स की की जाए तो इस भरती के लिए ओन पुष्टाहारी भाग में पोस्ट है आगनवाडी वरकर, मिन आगनवाडी वरकर और आगनवाडी हेलपर की पोस्ट वाइज वैकेंसी जाप नोटिफिकेशन से चेक कर सकते हो सेली भी आप नोटिस से ही चेक कर सकते हो यो किता की बात की जाए तो आगनवाडी हेलपर के पांचवी पास आंगनवाडी वर्कर मिनिय आंगनवाडी वर्कर के लिए दसवी पास एपलाई कर सकते हैं एज लिमिट 21 से 45 और 21 से 50 वर्स है फीस आपको जमा नहीं करनी होगी नहीं कोई एक्जाम देना होगा मेरिट से इसमें भी आपका चेन किया जाएगा ओनलाईन तरीके से आप एपलाई कर सकते हो यूपी उत्तर परदेश जोब लोकेशन है बालविकास यूपी.joe.in ये इसकी ओफिशल गवर्मेंट वेबसाइट है जिससे आप ओनलाईन एपलाई कर सकते हो लास्ट एट के अगर बात की जाए तो यहाँपर लास्ट एट एपलाई ओनलाईन करने की खेरी के लिए हाँपर 24 सितंबर है और मधुरा के लिए 27 सितंबर है और कासगंज के लिए 30 सितंबर है खुरक पुर के लिए हाँपर 4 उक्टूबर तक आप आवेजन कर सकते हो फरुकाबाद के लिए हाँ पर 4 अक्टूबर 2021 ओनलाइन करने की अंतिमती थी है उसके बाद दोस्तों जो थर्ड नंबर पर जोब निकली है वो निकली है NIIST के अंदरगत पोस्ट है जूनिर सेक्रेटेट असिस्टेंट और सिक्योर्टी असिस्टेंट की वेकेंसिज आप पोस्ट वाइज नोटिस से चेक कर सकते हो सेल ली जूनिर सेक्रेटेट असिस्टेंट के लिए 29,900 से 63,200 है लेवल 2 के अंतरगत सिक्योर्ट असिस्टेंट के लिए 35,400 से 1,12,400 है लेवल 6 के अंतरगत बार्यू पास अपलाई कर सकते है 28 वर्ष मैक्सिमम आयू सीमा है फीज जनरल OBCWS के लिए 100 रुपे है SST female PWD के लिए कोई भी फीज नहीं है जो की आप उनलाइन पैमेंट कर सकते हो सेलेक्शन होगा रिटन एक्जाम और टाइपिंग टेस्ट के आधार पे उनलाइन तरीके से आप आवेधन कर सकते हो त्रिवन्तपुरम केरड़ा जोब लोकेशन है उल इंडिया से उनलाइन कर सकते हो IICT India.org पोडल से उनलाइन एपलाई कर सकते हो लास्ट एट एपलाईन करने की 11 उक्टूबर 2021 है और फीस पैमेंट करने की लास्ट एट भी 11 उक्टूबर 2021 है उसके बाद दोस्तों जो फोर नंबर पर जोब निकली है वो निकली है पब्लिक सर्विस कमिशन में लोग से वायोग पीएसी के इंतरगति भरती है असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट है एक सो तेहतर वैकेंसी है जेके पीएसी रूल के एकोडिंग यहाँ पर सेली प्रोवाइड की जाएगी मास्टर डिगर और पीएजडी डिगरी से आप एपलाई कर सकते हो मैक्सिमम चालीस वर सायू सीमा है जनरल कैटिगरी के लिए एक जार उपे फीस है रिजव कैटिगरी के लिए 500 है पीएसी कैंडिडेस के लिए कोई भी फीस नहीं है जो की आप नेट बैंकिंग, मास्टर कार्ड, मैस्टर, रुपे क्रेडिट और डेबिट कार्ड से ओनलाइन पैमेंट कर सकते हो सलेक्शन भीना एक्जाम के होगा अकेडमिक मैरी टाउर इंचू के आधार पे ओनलाइन तरीके से आप एपलाई कर सकते हो जम्मेंट कस्मीर जोब लोकेशन है jkpsc.nic.in portal से ओनलाइन कर सकते हो लाश्ट टेट एपलाईन ओनलाइन करने की 7 अक्टूबर 2021 है फीस पैमेंट करने की लाश्ट टेट भी 7 अक्टूबर 2021 है उसके बाद दोस्तों जो फाइप ओल लाश्ट नंबर पर जोब निकली है हो निकली है 17 जयल विद्धूत निकम में SJVN के इंटरकर्ट फिल्ड इंजिनिर की पोस्ट निकली है कैटिगीर वाइज वैकेंसिज आप नोटिफिकेशन से चेक कर सकते हो 66,000 रुपे सेली है परती मा के लिए इंजिनरिंग डिकरी से ही आप एपलाई कर सकते हो मैक्सिमम 30 और सायू सीवा है जनरल OBC EWS कैंडिडेट के लिए 590 रुपे आविदन सुल्क है SSTPWD के लिए कोई भी आविदन सुल्क नहीं है जो की आप ओनलाईन डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट पैंकिंग और इचालान से उफलाईन भी जमा करा सकते हो सेलेक्शन बिना एक्जाम के होगा आप परसनल इंट्यू के आधार पे ओनलाईन तरीके से आप एपलाई कर सकते हो हपी हिमाचल परदी जोग लोकेशन है ओल ओवर इंडिया से आप एपलाईन ऑनलाईन कर सकते हो sjvn.nic.in इसके ओफिशल गवर्मेंट वेबसाइट है जिससे आप ओनलाईन अपलाईन कर सकते हो लाश्ट एपलाईन ऑनलाईन करने की 21 सितंबर 2020 है तो दोस्तों यह थी आज क्यानी के 16 सितंबर 2020 की तो 5 भर्तियों की पूरी जानकारी अगर आपको अभिन भर्तियों के बारे में और ज़्यद जानकारी चाहिए तो उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक के नीचे डिस्क्रिप्सन पलस फर्ष्ट कमेंट बोक्स में मिल जाएगा और हमारी स्पेज पर विजित करके आप इसे किसी भी भर्ति की ओफिशल नोटिफिकेशन की पीडियप simply download कर सकते हो लिक यही पर provide किये अब विदन करने के लिए भी यही पर आपको लिंक दे गए है आप किसी भी भर्ति के लिए directly हीसे आविदन कर सकते हो तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही I hope यह वीडियो आपको पसंदाई होगी अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेड जरूर करे साथी साथ दोस्तों अगर आपके मन में अभी इन भर्टूस रिलेटिड कोई क्वेस्चेन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के माजल से पूछ सकते हो और अगर अगर आपने भी तक हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस पर हम डेली गवर्मेंट जोब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं